हेलो स्टूडेंट्स, जो lecture हमने लास्ट में फिनिश किया था वो यहाँ क्वेश्चन एज अ होमवर्क हमने आपको दिया था और ये lecture भी हम इसी होमवर्क के सॉल्यूशन से शुरू करेंगे। तो क्वेश्चन क्या था एक बार आपको रिमाइंड करा दें कि ये एक यूनिफॉर्म सॉलिड स्फीयर था जिसकी डेंसिटी थी रो और रेडियस था आर, और यहाँ पर हमने एक कैविटी, स्फेरिकल कैविटी कट की थी, ठीक है ना, जिसका रेडियस कितना था आर बाई टू, और ये स्फेरिकल कैविटी कट करके बाहर निकाल ली गई थी। तो आपको बताना था कि जो remaining part of the solid sphere है उसके कारण इस पॉइंट मास स्मॉल एम पर कितना फोर्स, ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा होगा। क्लियर है? तो चलिए इस क्वेश्चन के सॉल्यूशन की बात करते हैं। तो बेसिकली यहाँ पर देखिए हमारे पास प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन यूज करने वाले हैं इसको सॉल्व करने में। क्या यूज करेंगे? Principle of superposition. Principle of superposition कैसे यूज करेंगे देखते हैं। जैसे मान लें कि अगर ये कैविटी नहीं कट की गई रही होती तो, तो हमारे पास ये पूरा सॉलिड स्फीयर होता। तो इस पूरे सॉलिड स्फीयर के कारण इस पॉइंट मास एम पर कितना ग्रेविटेशनल फोर्स होगा? तो देखिए, मान लें कि कोई कैविटी कट नहीं की गई, पूरा स्फीयर है हमारे पास, तो ये पूरा स्फीयर इस तरह से हो गया, इस तरह से पूरा स्फीयर, ठीक है, और इससे कितने दूरी पर पॉइंट मास है? एक्स दूरी पर, ये है स्मॉल एम। मान लिया कि इस स्फीयर का जो मास है वो है कैपिटल एम, मान लिया, जिसकी वैल्यू हम कैलकुलेट कर सकते हैं। तो इस कंप्लीट स्फीयर के कारण यहाँ पर कितना फोर्स होगा वो पता करना हो अगर हमें, तो याद करें हमने प्रॉपर्टी देखी थी कि सॉलिड स्फीयर को हम कंसिडर कर सकते हैं as a point mass kept at its centre, यानी इस पूरे सॉलिड स्फीयर को हम एक पॉइंट मास सेंटर पे मान सकते हैं, यानी कुछ इस तरह से। देखिए मान लिया हमने ये एक पॉइंट मास जिसका मास सेम एम एम उतना ही है, देखिए इसके सेंटर पे रखा हुआ है, और यहां से ये स्मॉल मास एम ये हो गया। तो अगर ये डिस्टेंस देखी जाए तो कितनी हो जाएगी, देखिए इसका रेडियस कितना है आर, तो ये आर और ये एक्स, यानी ये डिस्टेंस कितनी हो गई आर प्लस एक्स। तो अब अगर इस सॉलिड स्फीयर के कारण यहां पर हमें फोर्स बताना हो, मान लेते हैं इस फोर्स को हमने एफ वन कह दिया, तो F one is equal to कितना होगा, G M M upon R plus X का होल स्क्वायर, इस की वजह से यहाँ पे फोर्स, हमने वो एक्सप्रेशन लिख दिया, ठीक है। लेकिन कैपिटल एम की वैल्यू अभी हमें नहीं मालूम है, तो हमने कैपिटल एम को ऐसे ही लिख दिया है, वैल्यूज अभी कैलकुलेट करके लिख लेंगे। अब ऐसे ही मान लें कि ये कैविटी कट की गई, तो इस कैविटी को अगर हम यहाँ पर बनाएँ तो देखिए ये हो गई कैविटी। इस कैविटी का मास मान लेते हैं हम एम डैश, और इस कैविटी का रेडियस कितना है हमारा, तो आर बाई टू। देखिए इस कैविटी का मास एम डैश और रेडियस आर बाई टू। तो यहाँ से देखिए इसके सेंटर से ये पॉइंट मास कितने दूरी पर है, तो देखिए एक्स आर और ये कितना है आर बाई टू, तो ये टोटल डिस्टेंस कितना हो जाएगा three R by two plus X, यानी कि यहाँ से, तो देखिए यहाँ से ये दूरी कितनी है आर प्लस एक्स और ये रेडियस are. तो देखिए अगर हम इसे भी, क्योंकि ये कैविटी भी स्फेरिकल है तो इसको भी as a point mass treat कर सकते हैं, तो इस कैविटी के कारण मास को यहाँ पे रख दिया, ये है small mass M, small mass M. तो अब अगर ये डिस्टेंस पूछी जाए तो ये कितनी हो जाएगी three R by two plus X, और इसे हमने मान लिया एम डैश। तो इस कैविटी के कारण यहाँ पर अगर फोर्स पूछा जाए, मान लीजिए हमने उसे F2 कहा, तो F2 की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो F2 कितना हो जाएगा G M dash M upon three R by two plus X का होल स्क्वायर, ये हो जाएगा। क्लियर? तो देखिए कंप्लीट स्फेयर होता तो ये फोर्स, ठीक है ना, मान लेते हैं इसे इक्वेशन वन कह देते हैं। और अगर सिर्फ ये कैविटी होती सिर्फ इस स्फेरिकल पोर्शन के कारण तो ये फोर्स लगता, मान लिया हमने इसे इक्वेशन टू कह दिया। तो अब अगर हमसे कहा जाए कि इस कंप्लीट स्फेयर में से ये कैविटी निकाल दी जाए तो कितना फोर्स, तो सोचिए कंप्लीट स्फेयर में से कैविटी निकाली जाए तो कंप्लीट स्फेयर के फोर्स में से ये कैविटी वाला फोर्स निकाल दिया जाए, वही बचेगा इस पॉइंट मास स्मॉल एम पर फोर्स। यानी कि अब अगर कहा जाए कि कैविटी हटाने के बाद कितना फोर्स हुआ, तो जो नेट फोर्स बचेगा एफ नेट वो कितना हो जाएगा F one minus F two. Clear है ये F one minus F two कैसे आया? अब एफ वन और एफ टू की वैल्यूज यहाँ पर हम पुट करते हैं तो देखिए कितना आएगा। एफ वन यानी कि G M M upon R plus X का होल स्क्वायर माइनस, देखिए, और ये F two G M dash M upon three R by two plus X का होल स्क्वायर। ये आ गया एफ नेट, और यही नेट फोर्स जो बचा हुआ स्फेयर होगा उसके कारण इस मास एम पर लगेगा। लेकिन यहाँ पर अभी हमने एम और एम डैश की वैल्यूज कैलकुलेट नहीं करी हैं, तो चलिए देखते हैं। अब एम क्या चीज है, देखिए एम, एम है इस कंप्लीट स्फेयर का मास। तो कंप्लीट स्फेयर का मास क्या कह सकते हैं कि कंप्लीट स्फेयर का वॉल्यूम इनटू डेंसिटी। तो कंप्लीट स्फेयर का वॉल्यूम कितना हो जाएगा, four by three pi R cube into rho. ये क्या चीज है, mass of complete sphere, complete sphere. और ऐसे ही M dash, M dash basically क्या चीज है, मास ऑफ कैविटी है। तो कैविटी का वॉल्यूम इनटू डेंसिटी कर दें तो उसका मास मिल जाएगा। तो कैविटी का वॉल्यूम कितना लिख सकते हैं, तो फोर बाई थ्री पाई, और जो स्फेरिकल कैविटी है उसका रेडियस कितना है, आर बाई टू, तो आर बाई टू का क्यूब इनटू रो, ठीक है ना। यानी कि अगर हम इसे थोड़ा सिंप्लीफाई कर लें तो ये क्या हो जाएगा, देखें four by three pi R cube rho, ठीक है ना, into one by eight. Clear? ये देखिए, तो ये क्या चीज है, एम डैश, एम डैश ये है मास ऑफ कैविटी। तो अब अगर ये एम की वैल्यू यहाँ रख दी जाए और एम डैश की वैल्यू यहाँ रख दी जाए और इसे सॉल्व कर लें हम, तो हमें क्या मिल जाएगा कि किसी कंप्लीट स्फेयर से अगर एक स्फेरिकल कैविटी कट कर दी जाए तो बचे हुए पोर्शन के कारण इस पॉइंट मास एम पर कितना फोर्स लगेगा। यानी कि ये जो एम हमने पता किया है और ये जो एम डैश हमने पता किया है, ये वैल्यूज उठाकर हम कहाँ रख दें, मान लीजिए इसे हम इक्वेशन थ्री कह रहे हैं, तो एम और एम डैश की वैल्यूज इक्वेशन थ्री में रख के सॉल्व करें, वो आपका काम है और आपको फाइनल आंसर मिल जाएगा। बेसिक कॉन्सेप्ट यहाँ पर सिखाना था, प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन का यूज करके इस न्यूमेरिकल को सॉल्व करना। क्लियर? आप स्क्रीन को पॉज करें और ये नोट कर लें, ठीक है। चलिए, नेक्स्ट अब हम शुरू करेंगे, हेडिंग डालिए vector form of Newton's law of gravitation. Heading डाल लें vector form of Newton's law of gravitation. चलिए शुरू करते हैं। क्या है topic? Vector form of Newton's law of gravitation. चलिए समझते हैं क्या है चीज। देखिए हम न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशन का वेक्टर फॉर्म पता करेंगे। इसका मतलब क्या है, देखिए जैसे सिंपल सी बात करें कि मान लिया हमारे पास ये है एक मास m1 और ये है एक मास m2, और इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है, ठीक है ना, वो है r। R। तो न्यूटन लॉ ऑफ ग्रेविटेशन क्या कहता है कि इन दोनों के बीच जो फोर्स लगेगा वो क्या होगा, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, ठीक। और उस फोर्स का जो मैग्नीट्यूड है, ठीक है ना, मैग्नीट्यूड वो कितना है, तो वो है G M one M two upon R square. Force का मैग्नीट्यूड कितना है, G M one M two upon R square. अब ये फोर्स या तो मास वन ने टू पर लगाया होगा या मास टू ने मास वन पे लगाया होगा, दोनों सेम है। कहने का मतलब कि अगर हम मान लें कि एफ वन टू ये, ये है हमारा कि force on mass one due to two, देखिए एफ वन टू क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, force on mass one due to two. ऐसे ही एफ टू वन ये क्या रिप्रेजेंट करेगा, तो force on mass two due to one. तो एक्चुअल में ये जो इन दोनों, अच्छा ये वेक्टर क्वांटिटी है तो हम वेक्टर के तौर पे थोड़ा लिख दें, तो इन दोनों का जो मैग्नीट्यूड है वो बेसिकली यही है, यानी हम इसे क्या लिख सकते हैं, देखिए magnitude of F one two is equal to magnitude of F two one is equal to G M one M two upon R square. यही हमने अभी तक पढ़ा था।
लेकिन जैसा हम जानते हैं कि फोर्स वेक्टर क्वांटिटी है, तो वेक्टर क्वांटिटी में हमें दो चीजें चाहिए होती हैं, एक तो होता है मैग्नीट्यूड और दूसरा होता है डायरेक्शन। तो देखिए ये जो फॉर्मूला हमने पढ़ा, ये फॉर्मूला हमें सिर्फ और सिर्फ क्या दे रहा है, magnitude of the gravitational force. यहां पे हमें डायरेक्शन जैसी कोई भी चीज नहीं दिख रही है, देखें डायरेक्शन जैसी कोई भी चीज नहीं दिख रही है। तो एक्चुअल में जो हम वेक्टर फॉर्म Newton's लॉ का पढ़ने वाले हैं वो कोई नई चीज नहीं है, वो बेसिकली इसी फॉर्मूले को हम कन्वर्ट कर देंगे किसमें, वेक्टर फॉर्म में। इसी फॉर्मूले को हम कन्वर्ट कर देंगे किसमें, वेक्टर फॉर्म में, और वही क्या बन जाएगा हमारा, vector form of Newton's law. ठीक है, तो vector form of Newton's law हम डायरेक्टली यहां पर लिख देते हैं, ठीक है ना। देखिए हम एक सिनेरियो कंसिडर करते हैं, जैसे एफ वन टू, हमने क्या कहा, force on mass one due to two, F two one क्या है, force on mass two due to one. ऐसे ही हम कुछ और रिप्रेजेंटेशंस यूज करते हैं। जैसे देखिए हमने कहा आर वन टू और वेक्टर फॉर्म में, तो इसे हम क्या बोल रहे हैं, position vector, position vector of mass one with respect to mass two. या ऐसे ही मान लीजिए हमने कहा आर टू वन, तो इसे हमने कहा position vector of mass two with respect to mass one. ये दो चीजें हैं। तो जरा समझते हैं, जैसे मान लीजिए आपसे कहा जाए कि what is the direction, इस चीज को ध्यान से समझना है जरा, कि what is the direction of force, ठीक है ना, exerted by mass one on mass two, यानी कि मास टू पर मास वन ने कितना फोर्स लगाया उसकी डायरेक्शन क्या है। तो ये बात हम साफ-साफ ऐसे देख सकते हैं यहाँ पे, ये दूरी आर, कि इसी लाइन के लॉन्ग फोर्स लग रहा होगा, प्रॉपर्टीज थी याद करें। तो मास वन ने टू पर जो फोर्स लगाया उसकी डायरेक्शन इधर है, ये क्या चीज है, एफ टू वन। या अगर आपसे कहा जाए कि मास टू ने मास वन पे जो फोर्स लगाया उसकी डायरेक्शन, तो वो डायरेक्शन इधर है।
देखिए वो डायरेक्शन ऐसे है, मास वन ने टू पर जो फोर्स लगाया, ठीक है ना, वो ये रहा, और मास टू ने वन पे जो फोर्स लगाया वो ये रहा। क्लियर है? अपनी तरफ अट्रैक्ट करना है। लेकिन अगर यहां पर देखा जाए कि आर वन टू की डायरेक्शन क्या है, किसकी डायरेक्शन? आर वन टू, यानी position vector of mass one with respect to position vector of mass two. तो आर वन टू की जो डायरेक्शन है वो इधर की तरफ है, यानी कि आर वन टू हम ऐसे दिखा सकते हैं। देखिए ये क्या है, आर वन टू, क्योंकि आर वन टू देखिए position vector of one with respect to two, तो जिसके रिस्पेक्ट में होता है टेल वहां पे होता है, और जिसका पोजीशन वेक्टर होता है हेड उसकी तरफ। तो देखिए टू यहां पर और वन यहां पे, तो देखिए पोजीशन वेक्टर ऐसे आ गया। ऐसे अगर हमें are to one दिखाना हो, are to one, तो are to one हमारा इस तरह से हो जाएगा। देखिए क्यों? क्योंकि टू यहां पे है और वन यहां पे है। अब ये हमने इसलिए बनाया ताकि आपको एक चीज साफ-साफ दिखे, एफ वन टू और आर वन टू दोनों का डायरेक्शन देखिए अपोजिट है कि नहीं। एफ वन टू इधर की तरफ है और एफ आर वन टू इधर की तरफ है, एफ टू वन इधर की तरफ है और are to one इधर की तरफ है। यानी कि जो फोर्स का डायरेक्शन है और जो पोजीशन वेक्टर का डायरेक्शन है वो क्या है, अपोजिट टू ईच अदर है। तो इस बेसिस पे अगर हम इस फॉर्मूले का वेक्टर फॉर्म लिखना चाहें तो वो इक्वेशन बनेगा इस तरह से। इक्वेशन बनेगा एफ वन टू वेक्टर, मतलब force on mass one due to two, इसका vector is equal to minus G M one M two upon mod of R one two vector का cube into R one two vector. ये या ऐसे ही अगर हमसे कहा जाए कि force on two due to one इसे रिप्रेजेंट करें, force on mass two due to one इसे रिप्रेजेंट करें, तो ये क्या बन जाएगा, minus G M one M two upon R two one vector का cube into R two one vector. ये अब ये माइनस सिर्फ इसलिए आया है कि देखिए ये जो फोर्स का वन टू है, देखिए एफ वन टू वो इधर की तरफ है और आर वन टू देखिए इधर की तरफ है।
है ना। तो दोनों का डायरेक्शन अपोजिट, तो जब दो वेक्टर का डायरेक्शन अपोजिट है तो उसे हम क्या करते हैं, ऐसे माइनस के साथ रिप्रेजेंट करते हैं। ऐसे ही एफ टू वन और are to one, देखिए यहाँ पे जो हमने ड्रॉ करा है दोनों का डायरेक्शन अपोजिट है तो उसे हमने यहाँ पे इस तरह से रिप्रेजेंट करा है। क्लियर है? तो यही है vector form of Newton's law of gravitation. इसी को हम क्या कहते हैं, इन्हीं को हम कहते हैं vector form of Newton's law of gravitation. Clear है? आप स्क्रीन को पॉज करें और इसे नोट कर लें। नोट करने के बाद अब हम इसी टॉपिक पर एक क्वेश्चन की प्रैक्टिस करते हैं। तो चलिए देखते हैं। चलिए एक क्वेश्चन है, इसे यहाँ पे ड्रॉ करते हैं और फिर उसे सॉल्व करते हैं। मान लिया एक कोऑर्डिनेट सिस्टम, कोऑर्डिनेट सिस्टम इसलिए ले रहे हैं क्योंकि हमने वेक्टर की बात की है, तो जाहिर सी बात है कोऑर्डिनेट सिस्टम का रोल यहाँ पर आएगा। हमने कहा कि एक मास है, ठीक है ना, एक मास मान लेते हैं वन के जी और इसे हमने कहा एम वन। तो एक एम वन मास वन के जी जो कि कहां पे रखा हुआ है, ओरिजिन पे रखा हुआ है। अब मान लिया कि इसके सराउंडिंग में तीन डिफरेंट डिफरेंट मासेज हैं। लाइक हमने कहा कि एक मास है एम टू, एक मास है एम टू, ठीक है ना, जिसका कि कोऑर्डिनेट है थ्री कॉमा फोर, जिसका कोऑर्डिनेट कितना है थ्री कॉमा फोर। ऐसे ही एक और मास ले लिया हमने एम थ्री और इसका कोऑर्डिनेट हमने ले लिया माइनस वन कॉमा टू, इसका कोऑर्डिनेट कितना ले लिया माइनस वन कॉमा टू, ठीक है। और ऐसे ही हमने एक और कोऑर्डिनेट ले लिया, सपोज M four minus six comma minus eight, minus six comma minus eight हमने ऐसे ले लिया, ठीक है ना। और ये मान लिया कि जो एम टू, एम थ्री और एम फोर हैं, ठीक है ना, इन सब का जो मास है वो मान लेते हैं टू के जी के इक्वल, टू के जी के इक्वल है, ठीक है। <coughs> या एक काम करते हैं, थोड़ा सा कैलकुलेशन को इजी करने के लिए ये कोऑर्डिनेट भी हम अपने आसान करने के लिए ले लेते हैं, ठीक है ना। इसे हमने ले लिया minus one comma root three, ऐसे ही। I think कि कैलकुलेशन आसान हो जाएगी और कोई रीजन नहीं है। तो ये है। अब क्वेश्चन क्या है, लिख लें आप क्वेश्चन कि find net gravitational force, find net gravitational force on mass 1 kept at origin, on mass 1 kept at origin due to all the other three masses, due to all the other three masses, ठीक है। चलिए अब देखिए जो क्वेश्चन हमने यहाँ पर चूज करा है, ऐसा नहीं है कि ये क्वेश्चन हमारा, अ, scalar form of vector form से नहीं हो सकता, बिल्कुल हो सकता है, लेकिन चूंकि हम वेक्टर फॉर्म की बात कर रहे हैं तो हम इसे वेक्टर फॉर्म से ही सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। चलिए समझते हैं। देखें, देखिए ये है मास 1, ये है मास 2। तो मास 1 पे 2 जो फोर्स लगाएगा वो इस लाइन के अलोंग एक्ट करेगा। तो इस फोर्स को हमने कितना कह दिया, एफ वन टू, मतलब force on mass 1 due to mass 2। ऐसे ही 1 पे मास 3 के कारण जो फोर्स एक्ट करेगा वो इस लाइन के अलोंग एक्ट करेगा। तो इसे हमने क्या कह दिया, F two three, force on mass 2 due to 3। और मान लिया कि ये 4, तो ऐसे ही यहां पे तो ये एक्ट करेगा F one four, force on mass 1 due to 4। Clear है? तो इन तीनों का जो रिजल्टेंट होगा वही नेट फोर्स होगा 1 पे। तो अगर मान लीजिए कि हमने कहा कि इस पर जो नेट फोर्स है वो एफ नेट है, तो F net again principle of superposition use करेंगे। तो F net on mass 1, principle of superposition से हम क्या कह सकते हैं, F one two plus F one three plus F one four. देखिए तीनों का वेक्टर सम जो आएगा वही resultant force on mass 1 होगा। यानी अगर हम ये तीनों का, ये तीनों टर्म वेक्टर टर्म अलग-अलग पता कर लें और यहां पर रख दें तो हमारा आंसर आ जाएगा। तो चलिए पता करते हैं एफ वन टू।
तो एफ वन टू अगर हमें पता करना है तो एफ वन टू को हम क्या लिख सकते हैं, तो हम इसे लिखेंगे minus G M one M two upon mod of R one two का cube into R one two vector. Clear है? देखिए force on mass one due to two, उसके लिए ये एक्सप्रेशन बनेगा, समझ में आया? ऐसे ही अगर हम एफ वन थ्री की बात करें तो एफ वन थ्री बिल्कुल as it is minus G M one M three upon mod of R one three vector का cube into R one three vector, और F one four vector is equal to minus G M one M three upon mod of R one four vector का cube into R one four vector. Clear है? देखिए ये तीनों, तो अगर इन तीनों का टर्म हम कैलकुलेट कर लें वैल्यूज रख के और यहां रख दें तो आंसर आ जाएगा। चलिए देखते हैं। अब यहां पर देखिए हमें एम वन, एम टू या एम थ्री, सॉरी यहां पे एम फोर है, ये एम फोर, अगर ये सारे टर्म्स पता हैं, ये भी पता कर लें तो हमारा काम चल जाएगा। देखिए एम वन की वैल्यू सब में वन के जी है, M two, M three, M four ये हमने ऑलरेडी मान लिया कि टू के जी के बराबर, तो हमें पता क्या करना है, R one two, R one three, R one four. तो अगर ये टर्म्स हम अलग-अलग पता कर लें तो हमारा आंसर आ जाएगा। तो चलिए ये टर्म्स जरा पता करते हैं, देखते हैं कैसे आते हैं। देखिए आर वन टू एक डिस्कस करेंगे, बाकी आप अपने आप समझ जाएंगे। आर वन टू ये क्या चीज है, जैसा हमने अभी देखा था, आर वन टू है position vector of, uh, mass one with respect to position vector of mass two. तो वेक्टर का कॉन्सेप्ट अगर लगाएं तो आर वन टू को हम क्या लिख सकते हैं, R one minus R two. देखिए आर वन टू वेक्टर को क्या लिख सकते हैं, R one minus R two. तो आर वन पोजीशन वेक्टर, तो बेसिकली आर वन क्या चीज है, position vector of mass one, और मास वन ओरिजिन पे रखा हुआ है, तो इसकी वैल्यू तो जीरो है ना, यानी इसे हमने क्या लिख दिया, जीरो माइनस, और are to क्या है, पोजीशन वेक्टर ऑफ टू। तो देखिए कोऑर्डिनेट अगर आपको दिए हो तो पोजीशन वेक्टर लिखना आना चाहिए, क्या, three I plus four J, तो इसे हम क्या लिख सकते हैं, three I plus four J, यानी कि आर वन टू कितना हो जाएगा, minus three I minus four J. Clear है?
आर वन टू कितना हो जाएगा? Minus three i minus four j. अब अगर ये कॉन्सेप्ट समझ में आया तो ऐसे ही हम आर वन थ्री लिखें। तो चलिए देखते हैं आर वन थ्री कितना आएगा। माइनस, माइनस समझ में आया, हमने डायरेक्टली क्यों लिख दिया, क्योंकि जीरो के बाद माइनस ही आना है, तो जीरो बार बार नहीं लिखेंगे, माइनस। अब आर थ्री, तो ये आर थ्री है तो इसे क्या लिखेंगे, minus i cap plus root three j cap, minus i cap plus root three j cap. अगर कहीं कैप छूट भी जाए तो आप उसे सेल्फ अंडरस्टूड कर सकते हैं, क्योंकि ये आई जे के यूनिट वेक्टर्स होते हैं। तो ये आर वन थ्री कितना आ जाएगा, तो आर वन थ्री हो गया हमारा i cap minus root three j cap, ठीक है ना। ये देखिए यहाँ एक हमने ये पता किया, एक हमने ये पता किया, ठीक है। ऐसे ही आर वन फोर की बात करते हैं, तो आर वन फोर देखिए कितना आ जाएगा हमारा, तो आर वन फोर, तो आर वन फोर कितना आएगा, माइनस एज it is लगा लिया फोर, तो minus six i cap minus eight j cap कितना आएगा, minus six i cap minus eight j cap. Clear है, देखिए, ठीक है। तो ये इसे क्या लिख सकते हैं आर वन फोर को, तो आर वन फोर ये कितना हो जाएगा, six i cap plus eight j cap, ठीक है। तो देखिए हमने ये तीनों पता कर लिया vector, R one two vector यहां रहा, आर वन थ्री वेक्टर यहां रहा और आर वन फोर वेक्टर यहां रहा, ठीक है। अब इनके मैग्नीट्यूड्स की अगर हम बात करें तो देखिए आर वन टू का मैग्नीट्यूड कितना हो जाएगा, ये देखिए magnitude of R one two vector. अब थोड़ा सा कैलकुलेशन जल्दी जल्दी करेंगे, अगर आप समझ पाए तो ये फाइव आएगा, कितना आएगा ये फाइव। ऐसे ही आर वन थ्री वेक्टर का मैग्नीट्यूड कितना आएगा, आर वन थ्री का मैग्नीट्यूड कितना आएगा, टू आएगा। देखिए अंडर रूट वन का स्क्वायर प्लस रूट थ्री का स्क्वायर, तो अंडर रूट फोर और वो करेंगे तो कितना आएगा, टू आएगा, ठीक है। और ऐसे ही आर वन फोर वेक्टर का मॉड अगर देखें तो ये कितना आएगा, देखिए अंडर रूट सिक्स का स्क्वायर प्लस एट का स्क्वायर, तो thirty six plus sixty four ten, तो ये कितना आ गया, टेन आ गया। अब देखिए सारी चीजें हमें पता है, तो अगर हमें सारी चीजें पता है तो हम एक बार वैल्यूज रख के इन्हें सॉल्व करें तो देखिए क्या आएगा। वैल्यूज रखने के बाद एफ वन टू वेक्टर कितना आएगा देखें, तो एफ वन टू वेक्टर देखिए एम वन एम टू, तो एम वन वन के जी और एम टू टू, तो ये टू आ जाएगा, तो कितना आ गया ये माइनस टू जी अपॉन और आर वन टू का क्यूब, तो आर वन टू का क्यूब करेंगे कितना आएगा वन ट्वेंटी फाइव और आर वन टू वेक्टर, तो आर वन टू वेक्टर देखिए ये आया हुआ है, ठीक है ना, minus three I cap minus four J cap, देखिए ये बन गया पूरा हमारा। ऐसे ही एफ वन थ्री वेक्टर की बात करें हम, देखिए तो एफ वन थ्री वेक्टर, तो एफ वन थ्री वेक्टर कितना आ जाएगा हमारा, देखिए अगर आप समझ पाए तो ये भी माइनस टू जी हो जाएगा, ठीक है ना। तो minus two G upon R one three का क्यूब, तो आर वन थ्री ये रहा, इसका क्यूब करेंगे तो कितना आएगा एट, तो कितना हो गया एट। और R one three vector, R one three vector I minus root three J cap, I minus root three J cap. और ऐसे ही F one four vector, F one four vector, तो फिर से ये माइनस टू जी हो गया, कितना हो गया minus two G upon R one four का क्यूब, तो ये कितना हो जाएगा वन थाउजेंड, कितना आ गया ये वन थाउजेंड। और R one four vector six I cap plus eight J cap, six I cap plus eight J cap, ये आ गया हमारा। देखिए यही तीनों टर्म हमें बनाने थे। अब अगर ये तीनों टर्म बन गए तो ये तीनों टर्म की वैल्यू यहाँ पे हम रख दें तो हमें हमारा आंसर मिल जाएगा, ठीक है। आप दो मिनट के लिए स्क्रीन पॉज करके उसे कॉपी कर लें सो that कि फिर वहां पे हम उसे इरेज करके ये एक्सप्रेशन वहां पे लिख सकें। चलिए यहाँ पे हम लिखते हैं इसे, ये हमारे काम का है, इसे इरेज नहीं करेंगे क्योंकि यही वैल्यूज पुट करनी है हमें। तो चलिए देखते हैं, तो एफ नेट, तो चलिए F net is equal to F one two plus F one three plus F one four. तो एफ वन टू इसे, अच्छा देखिए ये पूरा प्लस हो जाएगा, देखिए माइनस कॉमन लेंगे और ये माइनस प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्या बन गया आपका, देखिए two G upon one twenty five three I plus four J, ठीक है ना। और ये देखिए ये माइनस में तो minus two g upon eight i minus root three j, और ये भी माइनस में है तो ये आ जाएगा माइनस, यहाँ पे लिखते हैं minus two g by one thousand, two g by one thousand, और ये आ गया six i cap plus eight j cap, ठीक है। अब देखिए सब में टू जी कॉमन है, ध्यान से देखें आप, सब में क्या कॉमन है, टू जी। तो अगर हम टू जी को कॉमन ले लें तो एफ नेट क्या बचेगा, तो F net is equal to two g हमने कॉमन ले लिया, तो अंदर क्या बचेगा, तो देखिए three i cap plus four j cap upon one twenty five, ठीक है, minus i cap minus under root three j cap upon eight, और ये माइनस, तो minus six i cap plus eight j cap upon one thousand, और ये कंप्लीट ऐसे। अब देखिए ये सिंपल कैलकुलेशन की बात है, अगर हम इसे सिंपली कैलकुलेट कर लें, ठीक है ना, वो हम आपके लिए छोड़ते हैं क्योंकि अब केवल मैथमेटिक्स बची है। तो अगर हम सिंपली कैलकुलेट कर लें तो जो एफ नेट है यानी ये वेक्टर हमें किस फॉर्म में मिलेगा, आई कैप और जे कैप के फॉर्म में मिलेगा। तो सोचिए अगर ये एफ नेट यानी कि resultant force on mass one kept at origin हमें वेक्टर फॉर्म में मिल जाता है, तो उस वेक्टर फॉर्म से हम चाहें तो मैग्नीट्यूड या फिर डायरेक्शन दोनों पता कर सकते हैं। क्लियर है? तो यही था आपका vector form of Newton's law of gravitation, और उस पर बेस्ड एक छोटा सा हमने क्वेश्चन दिया था प्रैक्टिस के लिए, ठीक है ना। अब इसे आप कॉपी कर लें और रिवाइज करें। Thank you.